हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं स्वागत करता हूं आपके मेरे चैनल पर जिसका नाम है Legal Pedagogy. दोस्तों, कल एक नोटिफिकेशन आया है जिसमें कहा गया है कि डीयू लॉ फैकल्टी का जो एंट्रेंस एग्जाम होगा 2023 में, वो CUET के थ्रू कंडक्ट कराया जाएगा। और जब से ये नोटिफिकेशन आई है तब से मैं देख रहा हूं कि एस्पिरेंट्स जो इस एग्जाम की तैयारी कर रहे थे वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो गए हैं। कुछ एस्पिरेंट्स को लग रहा है कि अब जो लीगल का पोर्शन आया करता था वो एकदम रिड्यूस कर दिया जाएगा, वो पूछा ही नहीं जाएगा, या फिर जो मैथ्स का पोर्शन है उसको काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया जाएगा, उसका लेवल भी बढ़ा दिया जाएगा और नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी बढ़ा दिए जाएंगे। तो यार ये जो अफवाहें मार्केट में फैल रही हैं, इन अफवाहों पे आपको अभी फ़िलहाल ध्यान नहीं देना है। ये अफवाहें ठीक वैसी हैं जैसे आपके पड़ोसी ने आपको ये बता दिया हो कि भाई तू जिससे प्यार करता था उसकी तो शादी कहीं और तय हो गई है, और हकीकत उससे बिल्कुल विपरीत है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है अभी। तो वैसे ही आपको ये नहीं करना है कि ये खबर सुन के कि उसकी शादी कहीं और तय हो गई है, आप अपने दोस्तों को बुला लो कि यार आओ दुख बांटते हैं क्योंकि तुम्हारी भाभी की तो शादी कहीं और हो गई है, क्योंकि अभी ऐसा बिल्कुल भी कुछ सर्टेन नहीं है। और उसका रीज़न मैं आपको बताता हूं कि क्यों मुझे ऐसा लगता है कि लीगल का पोर्शन वैसे का वैसा ही रहेगा, मैथ्स के नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ सकते हैं। उसकी वजह एक सिंपल सी ये है कि अगर आप CUET UG का एग्जाम देखते हैं जो कि अंडर ग्रेजुएट लेवल पर कंडक्ट कराया जा रहा है, तो अगर किसी बच्चे को फिजिक्स ऑनर्स करना होता है तो सब्जेक्ट स्पेसिफिक भी सवाल उससे पूछे जाते हैं। दूसरी बात, अगर आपको लग रहा है कि BHU में जो CUET इस साल हुआ था उसमें तो नंबर ऑफ क्वेश्चन जो मैथ्स के थे वो काफ़ी ज़्यादा थे, इंग्लिश के भी काफ़ी ज़्यादा थे, तो एक बात आपको मैं क्लियर करना चाहता हूं कि आप BHU LLB के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को उठाइए, क्वेश्चन पेपर को उठाइए, तो आपको पता लगेगा कि हमेशा से BHU में मैथ्स का लेवल काफ़ी ज़्यादा रहता है और नंबर ऑफ क्वेश्चंस हमेशा से ही ज़्यादा रहते हैं। तो मुझे जहाँ तक लगता है, अपनी थोड़ी बहुत नॉलेज से मुझे ऐसा लगता है कि लीगल का पोर्शन वैसे का वैसे ही रहेगा, ऑल्दो उसकी क्लियर नोटिफिकेशन अगले साल तक आ जाएगी, तब जाके चीज़ें क्लियर हो जाएंगी लीगल के पोर्शन को लेकर। पर current affairs, polity, English, logical reasoning, maths, आपको इन पांचों पर अच्छे से ध्यान देना और उसके साथ ही साथ लीगल पोर्शन की तैयारी को जारी रखना है, क्योंकि अभी कहीं पर भी ऐसा नहीं दिया गया है कि लीगल पोर्शन आपसे नहीं पूछा जाएगा। मुझे सर्टेनिटी इस बात की ज़्यादा नज़र आ रही है कि लीगल पोर्शन वैसे का वैसे ही रहने वाला है। तो आप अपनी प्रिपरेशन को वैसे ही जारी रखें जैसे आप करते आए हैं, उसमें कुछ खास बदलाव क्योंकि मेरे हिसाब से नहीं आने वाला है। और अफवाहों पर ध्यान कम दें, अपनी प्रिपरेशन पर ध्यान ज़्यादा दें, वरना वो भाई साहब या वो जो बहन जी थी उनकी असलियत में कहीं और शादी हो जाएगी और आप अफवाहों पे ध्यान देते हुए ही दुख मनाते रह जाओगे। Thank you so much.